देखे ये एक बहुत अच्छा और यूसफुल सवाल लगा तो आप सब के साथ डिसकस कर रहा हूँ सवाल यह है कि सर लक्षमी कांत दो बार पढ़ी है और दो बार पढ़ने के बाद प्रिलिम्स के कुश्चन सौल हो रहे हैं कि UPSC Mains का जो पेपर आता है that is opinion based वहाँ पे आपका opinion लिया जाता है लक्षमी कांत कोई घुटी नहीं है जिसको घोल के आप पी लोगे और आप Mains के सवाल सवाल कर लोगे Mains is all about your opinion Mains is all about how you see the society how you see your surroundings how you assess your ambience समझे आप बात को इसका एक बड़ा अच्छा एक्जामपल देता हूँ अभी रिसेंटली सुप्रीम कोट में इंदरासानी केस को लेके काफी गर्मा गर्मी हुई है इंदरासानी जिज्जमेंट 1992 को आपको याद होगा OBC Reservation की वहाँ पर बात हुई थि सुप्रीम कोट ने कहा था कि ओवराल Reservation 50% को एक्सीड नहीं गा सकता अब इस बात के पूरे चांसे हैं कि अभी जो मेंस होगा उसमें UPSC इंदरासानी जिज्जमेंट से रिलेटेड कुश्चन पोच सकता है तो अगर इंदरासानी जिज्जमेंट से रिलेटेड कुश्चन अगर आपसे UPSC में इसमें पूछता है तो उस रिस्पेक्ट में आप अपने आंसर को एंदरिच करने के लिए क्या कर सकते हो यह Reservation की बात कर रहे हमारे सम्विधान का ऐसा कौन सा आर्टिकल है जो Reservation से डील करता है अगर आटिकल पंदरा क्लॉस चार का रिफरेंस देखे आप अपने आंसर का कंक्लूजन या फिर आप कह सकते हो इंट्रोडक्शन लिखते हो तो कहीं न कहीं एक्जामनर के माइंड पे अच्छा एफेक्ट पड़ेगा मतब लक्षमी कांथ आपको उससे Related Static Concepts बढ़ रही है Quality से Related Staric Concepts Quality से Related Articles लक्षमी कांथ में आपको याद रहेंगे पॉलिटी के उसमें बस आपको दो तिन आठिकल के नाम गुशर देने है पॉलिटी के काम करने का तरीका गुशर देना है ये मत सोचेगा कि कभी आप से सीदे पूछेगा कि Article 311 क्या होता है या Article 370 क्या होता है कि Center State relation क्या है ये सब नहीं पूछेगा वो आपसे opinion पूछेगा कि क्या ये चीज ऐसे हुई है तो ये सही है ये गलत है इसको criticalization करिए, examine करिए, assess करिए तो इस प्रकार के सवाल आएंगे तो लक्ष्मी कांथ आपको सीधे-सी देने के ही मिलेंगे इसलिए अपने ओपीनियन को इन्हाइस करें और इसलिए मैं बोलता हूं ओपीनियन इन्हाइस करने के लिए था हिंदू के अडिटोरिल बहुत ध्यान से देखिए थैंक यूफर वाचिंग